नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और मैं हूं आपके साथ शर्मिला चौहान। नगर निकाय चुनाव का ऐलान हो चुका है, 10 अक्टूबर को चुनाव है और ऐसे में दो चरणों में जो मतदान होने वाले हैं, तमाम जितने भी प्रतिनिधि हैं वो पूरी तरह से तैयारी कर चुके हैं। बात करते हैं Lakhisarai की। Lakhisarai के नगर परिषद क्षेत्र के वार्ड नंबर 17 की बात करेंगे, जहां पे वर्तमान वार्ड पार्षद हैं रंजित राम। 15 सालों से उन्होंने उस वार्ड में विकास की बयार लिखी है। ऐसा हम नहीं, ऐसा वहां की जनता कहती है। जनता में रंजित राम को लेकर बहुत ही खुशी है और वो ये भी चाहती है कि इस बार भी रंजित राम चुनावी समर में उतरे और एक बार फिर से वो वार्ड पार्षद बने और पूरे वार्ड की सेवा करे, पूरे वार्ड के लोगों की सेवा करे और विकास की एक नई गाथा लिखे। इसको लेकर Lakhisarai के सहयोगी सरफराज आलम ने चौपाल बिठाई और उसके बाद तमाम लोगों से बातचीत की। खुद वार्ड पार्षद रंजित राम से भी बातचीत की। क्या कुछ कहा लोगों ने रंजित राम को लेकर, क्या कुछ कहा वार्ड पार्षद ने आने वाले चुनाव को लेकर, जरा इस खास बातचीत में, इस खास चौपाल में आप भी सुनिए।
निकाय चुनाव का शंखनाद हो चुका है। राज्य निर्वाचन आयोग ने पूरे बिहार में नगर निकाय चुनाव की विधिवत घोषणा कर दी है। इसी को लेकर पूरे बिहार में नगर निकाय चुनाव को लेकर पूरी सरगर्मी बढ़ गई है। ये Lakhisarai नगर परिषद क्षेत्र का इलाका है और ये वार्ड नंबर सत्रह का क्षेत्र है। यहाँ पर बहुत हमारे साथ वार्ड संख्या सत्रह के वार्ड आयुक्त रंजित राम हैं और यहाँ की ढेर सारी आवाम है, जिसमें महिलाएं हैं, पुरुष हैं, युवा हैं। खास करके युवाओं की संख्या काफी देखी जा रही है और सभी लोग चुनावी मोड में आ चुके हैं। दस अक्टूबर को इस क्षेत्र में मतदान होना है। आइए जानते हैं रंजित राम से कि वे किस मुद्दे पर दोबारा जनता के सामने अपने आप को पेश कर रहे हैं, प्रस्तुत कर रहे हैं। रंजित राम जी, बिहार और देश का उभरता टीवी चैनल dtvbharat में आपका स्वागत है। आप चुनावी समर में कूद चुके हैं, पूरी तरह से चुनावी मोड में आ चुके हैं। राज्य निर्वाचन आयोग के घोषणा के बाद कैसा अनुभूति महसूस कर रहे हैं?
नमस्कार। सबसे पहले मैं आपको बधाई देता हूं और मैं अपने समस्त जनता को बधाई देता हूं। मैं 20 साल से चुनाव लड़ रहा हूं और मुझे पूर्ण विश्वास अपने काम और अपने कर-, कर्तव्य पर है। और बाकी विशेष करके मेरे जनता जनार्दन से पूछ लीजिए आप लोग, हम क्या बोलेंगे, जनता ने बोलेगा अच्छा किए, बेजाय किए, खराब किए, वो सारा जनता से पूछ लीजिए आप।
ठीक है, जनता से सवाल हम पूछेंगे, लेकिन जिस कदर वार्ड संख्या सत्रह में आपने विकास की एक लकीर खींची है, एक इबारत लिखा है, इस पर अगर आप दोबारा वार्ड पार्षद बन जाते हैं तो आपकी सबसे पहली प्राथमिकता क्या होगी?
विकास का गंगा तो मैं आज 2007 से ही इसमें कर रहा हूँ। कुछ क्षण मिनट के लिए, क्षण दिनों के लिए रुक गया, जो कि कोरोना काल के चलते कुछ विकास रुका है, वो तो अगर जो कोरोना काल नहीं रहता तो विकास रहता ही नहीं, इसमें काम बचता ही भी नहीं कुछ।
चलिए, यहाँ पर सैकड़ों की संख्या में लोग हैं, बड़ी संख्या में महिलाएं हैं, युवा वर्ग हैं, वयोवृद्ध हैं। जानते हैं महिलाओं से, ये बताइए आपके वार्ड पार्षद रंजीत राम हैं, आप एक महिला हैं, महिलाओं के विकास के लिए इन्होंने कैसा काम किया पांच वर्षों में?
बहुत अच्छा काम किए, बहुत अच्छा।
क्या आप लोग दोबारा रिकॉर्ड मतों से रंजीत राम को अपना वार्ड पार्षद फिर बनाएंगे?
जी हाँ, बनाएंगे।
हाँ बनाएंगे।
बनाएंगे।
क्या आपको रंजीत राम पर पूर्ण भरोसा है कि वे फिर विकास की गति को और आगे बढ़ाएंगे?
हाँ बढ़ाएंगे, करेंगे विकास ही, हम सब इसको वोट देंगे।
क्या बीते पांच वर्षों में रंजीत राम ने विकास की लकीर खींची है, महिलाओं का कल्याण करने का काम किया है?
हाँ किए हैं।
चलिए, और भी लोग यहाँ पर हैं, पूछते हैं, बहुत सारे युवा वर्ग हैं। ये बताइए आप, रंजीत राम युवा तुर्क नेता के रूप में ये वार्ड नंबर सत्रह में जाने जाते हैं, बीते कई दशक से ये वार्ड का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, इस बार क्या आप लोग मन बनाए हैं?
हम लोग तो इसी उन्हीं का चुनेंगे, इसलिए कि आज तक जो भी वार्ड वार्ड पार्षद थे वो तो कुछ नहीं किए, बीस साल में जो कर दिए इनको छोड़ के किसी को नहीं चुनेंगे।
चलिए, और भी जानते हैं, बहुत सारे मतदाता हैं। क्या रंजीत राम, इधर आइए, यु, युवा वर्ग हैं, आप आइए बोलिए, क्या रंजीत राम युवाओं का भरोसा फिर इस बार जीतेंगे?
हाँ जीत लेंगे, और जीतते आए हैं तो जीतबे न करेंगे।
क्या वार्ड नंबर सत्रह में विकास का नया इबारत लिखा जाएगा?
हाँ लिखा जाएगा।
चलिए, बहुत सारे लोग हैं, भिन्न भिन्न राय है, लेकिन करीब करीब लोग का मानना है कि रंजीत राम दोबारा वार्ड पार्षद बनेंगे। आइए जानते हैं,
तीसरा बार बनने जा रहा है।
तीसरा बार बनने जा रहे हैं, तो क्या इस बार अगले बार से भी ज्यादा रिकॉर्ड मतों से रंजीत राम वार्ड पार्षद बनेंगे?
जी। जी।
क्या भरपूर समर्थन वार्ड संख्या सत्रह के अवाम का मिलने जा रहा है रंजीत राम को?
जी।
बाबा ये बताइए कि आप वयोवृद्ध हैं, आपके कल्याण के लिए जितने भी वृद्धा हैं उनके कल्याण के लिए क्या रंजीत राम खड़ा उतरे हैं, विकास किए हैं?
हाँ विकास खूब किया है, विकास खूब किया, पब्लिक का भलाई खूब किया, पब्लिक को भलाई खूब किया, गली गली रोड बना दिया, अब क्या करेगा?
चलिए, क्या रंजीत राम पर आप लोग फिर भरोसा जता रहे हैं?
पूरे भरोसे है तब जीतबे करेगा अबरियो साल।
हाँ जीत गए की बाकी
बस जीतने है और की।
चलिए, लोगों का भरपूर समर्थन देखने को मिल रहा है रंजीत राम से। आइए, और कुछ महिलाएं हैं, ये बताइए कि क्या आप महिलाओं का आशीर्वाद रंजीत राम को मिलेगा?
हाँ मिलेगा।
मिलेगा।
रंजीत राम फिर रिकॉर्ड वोटों से वार्ड पार्षद बनेंगे, आपका प्रतिनिधि बनेंगे।
हाँ बनेंगे।
क्या वार्ड नंबर सत्रह में विकास की गति को तेज की गई, विकास पूरा किया गया रंजीत राम के द्वारा?
पूरा किया गया है।
तो देखिए, बड़ी संख्या में चाहे महिलाएं हैं, पुरुष हों, युवा वर्ग हों, सभी का स्पष्ट मानना है कि रंजीत राम ने पूरे वार्ड में, वार्ड संख्या सत्रह में ये तीन बार से लगातार वार्ड संख्या सत्रह का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और इन्होंने जो विकास की लकीर खींची है, जो इबारत खींचा है, वो काफिले ता, काबिले तारीफ माना जा रहा है। हर हर के जुबान पर रंजीत राम का प्रशंसा है, उनके विकास का प्रशंसा है, उनके किए गए कार्यों की प्रशंसा लोग कर रहे हैं। प्रशंसा करते लोग थक नहीं रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि रंजीत रंजीत राम चौथी बार वार्ड संख्या सत्रह का प्रतिनिधित्व करने के लिए जनता उनको अपना सर पर ताज पहनाने के लिए आतुर है, बेचैन है। सरफराज आलम, dtvbharat, Lakhisarai.